फोर कोड दोस्तों आ गया हूँ आप लोग के लिए अमेजिंग पार्ट लेके React plus Redux project for beginners. इस वाले प्लेलिस्ट में वीडियो जाएगा, स्टेप बाय स्टेप एक एक करके वीडियो देखेंगे तभी आपको समझ में आएगा, ठीक है। बहुत ही अच्छा project है। इस project को कंप्लीट करने के बाद आपका जो Redux है और React से रिलेटेड जो भी project आप बनाना चाहते हैं उसमें आप काम कर पाएंगे। और React के अंदर अगर आपको Redux नहीं आता है तो फिर आपका सीखने का कोई मतलब नहीं, यानी कि Redux आपको आना चाहिए React के साथ, तभी आप इंडस्ट्री वगैरह में काम कर पाएंगे, ठीक है। तो इस प्लेलिस्ट को आप कंप्लीट करिए, बहुत ही अमेजिंग प्लेलिस्ट है। ये मत देखिए कि वीडियो कितना लंबा है, क्योंकि काफ़ी डिटेल में पढ़ाया गया है इसलिए वीडियो लंबा है। और आप स्टेप बाय स्टेप ही देखिएगा तभी आपको समझ में आएगा, ठीक है। काफ़ी अच्छा project है, इसको डेवलप कीजिए। इसी में हम काम कर रहे थे, तो इस project को देख के हम काम कर रहे थे। और ये जो हमारा project है ये वाला, इस पर हमने काम किया था, ठीक है। फिलहाल यहाँ पर लॉगिन है, लॉग आउट कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर लॉगिन का राउट दिखेगा, इस पर क्लिक करेंगे तो लॉगिन वाला पेज यहाँ पर भी दिखा। यहाँ पर नोटिस करिए, ये जो हम पहले से कंप्लीट कर चुके हैं project, इसी को देखकर आपको समझाया जा रहा है, बताया जा रहा है। देखिए नोटिस करिएगा, लॉगिन पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पर लोडर दिखा होगा आपको। मैं लॉग आउट करता हूँ फिर से, यहाँ पर नोटिस करना आप लोग, इसी बटन पर मैंने लॉगिन किया, ये देखिए है ना, लोडिंग का बटन दिखा, ठीक है। उसके बाद अगर मैं कुछ यूजर नेम गलत करता हूँ, मैंने गलत कर दिया, लॉगिन पे क्लिक करूंगा, नोटिस करिए इनवैलिड क्रेडेंशियल, इस तरीके का मैसेज आया, ठीक है। तो गलत होने पे मैसेज आना चाहिए और लोडिंग का बटन दिखना चाहिए। और पासवर्ड भी गलत करेंगे, अभी यहाँ पर नोटिस करिए मैंने क्लिक किया, ये देखिए लोडिंग दिखा और यहाँ पर इनवैलिड क्रेडेंशियल, पासवर्ड गलत करेंगे तब भी इनवैलिड, अगर दोनों ही सही है तो लॉगिन हो जाना चाहिए। इस तरीके से लॉगिन हो गया। अगर हम यहाँ पर कार्ड में जाएं तो कार्ड्स का यानी कि डेटा दिखेगा। अगर हम प्रोडक्ट में जाएं तो प्रोडक्ट, पोस्ट में जाएंगे तो पोस्ट से रिलेटेड डेटा, इमेजेज में जाएंगे तो इमेजेज से रिलेटेड डेटा दिखेगा, इस तरीके से, ठीक है। तो फिलहाल हम अपने वाले project में काम करेंगे। तो जो आपका project होगा उसको आप कंपाइल कर लीजिएगा। जैसे कि मैंने कंपाइल कर लिया है, आप भी कंपाइल कर लीजिए। नोटिस करिए मैंने कंपाइल कर रखा है। और वी एस Code में भी अपने project को ओपन कर लीजिए। मैंने ओपन कर लिया है। सबसे पहले आप यहाँ पर आइए और कंपोनेंट फोल्डर को ओपन करिए। ये जो कंपोनेंट फोल्डर होगा CMP के नाम से फोल्डर होगा, SRC folder के अंदर CMP, इसके अंदर से लॉगिन और लॉगिन के अंदर से index.jsx इसके नाम से फाइल है, इसको ओपन करिएगा। नीचे की तरफ आ जाइए, ये देखिए यहाँ पर, ठीक है। तो नीचे की तरफ आ जाएंगे। ये जो आपका फंक्शन ब्रैकेट होगा इसी के अंदर Code होगा। यहाँ पर एक कंडीशन लगा हुआ है कि अगर यूज़र, यानी कि अगर यूज़र लॉगिन है तो प्रोफाइल वाले पेज पे जाएगा, अदरवाइज लॉगिन वाला पेज दिखेगा, है ना। तो ये छोटा सा कंडीशन लगा होगा। इसके नीचे ये जो फंक्शन ब्रैकेट है इसी के अंदर आपको नीचे की तरफ सबसे नीचे बॉटम में दिखेगा लॉगिन का बटन। ये रहा लॉगिन का बटन, इसमें लॉगिन लिखा हुआ है। इसी बटन को आपको कॉपी पेस्ट कर लेना है एक बार, ठीक है। ऐसे कॉपी पेस्ट कर लीजिए, इस तरीके से कॉपी पेस्ट कर लीजिए। और यहाँ पर जो है ये जो बीजी इंडिगो लिखा हुआ है इसके अंदर आपको बीजी गिरे रखना है और यहाँ पर 400 कर देना है। 500 की जगह क्या कर देना, 400। ये जो बटन होगा क्लास नेम से पहले इसमें आपको डिसेबल लगा देना है ताकि ये क्लिकेबल ना रहे। ये देखिए ऐसे डिसेबल लगा दीजिएगा। उसके बाद लास्ट में आइएगा, यहाँ पर लॉगिन लिखा हुआ है, यहाँ पर आपको।
लोडिंग लिख देना है इस तरीके से, ठीक है। तो अगर अभी हम नोटिस करें, यहाँ पर जाके देखें तो देखिए नोटिस करिए दोनों बटन दिख रहा है ना, लोडिंग का बटन दिख रहा है और लॉगिन का बटन दिख रहा है। एक बार में एक ही बटन दिखना चाहिए यहाँ पर, ठीक है। तो उसके लिए हम स्टेट हैंडल करेंगे इसका, यानी कि हम स्टेट हैंडल करेंगे तभी हम एक बार में एक ही बटन दिखा पाएंगे। तो ऊपर की तरफ आ जाइए जरा टॉप में, जहाँ पर स्टेट का कलेक्शन होगा, ठीक है, जहाँ पर हमारा स्टेट का कलेक्शन है वहां पर हम काम करेंगे। तो देखिए एक स्टेट आपने बना रखा है, इसी के ठीक नीचे एक और स्टेट आपको बनाना है। तो कांस्टेंट बनाइएगा जरा इस तरीके से, एक लोडिंग के नाम से बना लीजिए कांस्टेंट, और अगला जो है आपको सेट लोडिंग के नाम से कांस्टेंट बना लेना है। तो मैंने ऐसे सेट लोडिंग, तो जनरली एक फंक्शन होता है, इसके हेल्प से हम इसको अपडेट करते हैं, ठीक है। यहाँ पर हम यूज स्टेट को फंक्शन के रूप में कॉल करेंगे और डिफॉल्ट वैल्यू मैं इसका फॉल्स रखता हूँ। तो मैंने ऐसे फॉल्स रख दिया डिफॉल्ट वैल्यू, अभी फॉल्स रखिएगा, ठीक है। अभी हम लोडिंग, यानी कि लोडिंग के अंदर क्या है, फॉल्स, ये जो वैल्यू है ये लोडिंग के अंदर है, और सेट लोडिंग के हेल्प से हम इसको अपडेट कर पाएंगे ट्रू में या और किसी भी डेटा में, ठीक। फिलहाल नीचे की तरफ आ जाइए, नीचे की तरफ आ जाइए, जहाँ पर अभी हमने दोनों बटन बनाया था, ये दोनों बटन है आपका, ये हमारा जो है लोडिंग वाला है, ये लॉगिन वाला है। तो इन दोनों बटन के ठीक ऊपर आपको करली ब्रैकेट स्टार्ट करना है इस तरीके से, और चेक करना है क्या लोडिंग का वैल्यू ट्रू है। ऐसे चेक करिए क्या लोडिंग का वैल्यू ट्रू है, अगर ट्रू है तो ये वाला नीचे वाला बटन आपको दिखाना है यहाँ पर, ठीक है। लेकिन अगर लोडिंग का वैल्यू फॉल्स है, यानी कि यहाँ पर आपको फिर से ये कॉलन लगाना है और लोडिंग का वैल्यू अगर फॉल्स है तो लॉगिन वाला बटन दिखेगा इस तरीके से। नोटिस करिए, मैं आपको बताता हूँ। ये देखिए मैंने क्या चेक किया, लोडिंग, क्या लोडिंग का वैल्यू ट्रू है। अगर लोडिंग का वैल्यू ट्रू है तब हम ये बटन दिखाएंगे, लोडिंग वाला बटन है, ये ऊपर जो बटन है वो लोडिंग वाला बटन है, नोटिस करिए, ठीक है। उसके बाद अगर लोडिंग का वैल्यू फॉल्स है तब हम ये वाला बटन दिखाएंगे, यानी कि जो लॉगिन का बटन। तो जब लोडिंग, यानी कि जब हम ट्रू कर देंगे लोडिंग का वैल्यू, तो ऑटोमेटिक ये लॉगिन वाला, सॉरी लोडिंग वाला बटन दिख जाएगा, और जब हमारा लोडिंग का वैल्यू फॉल्स हो जाएगा तो ये लॉगिन वाला बटन दिख जाएगा, ठीक है। अभी फिलहाल क्या दिखेगा, अभी फिलहाल लॉगिन का बटन दिखेगा, लोडिंग नहीं दिखेगा, क्योंकि अभी जो वैल्यू है लोडिंग का वो फॉल्स है। तो अगर लोडिंग का वैल्यू फिलहाल फॉल्स है तो ये बटन दिखेगा आपका, ठीक है, क्योंकि डिफॉल्ट वैल्यू हमने लोडिंग का जो है फॉल्स कर रखा है यूज स्टेट के हेल्प से। अभी हम इसको अपडेट करेंगे, तो अपडेट करने के लिए जब इस बटन पे क्लिक होता है, यानी कि ये जो लॉगिन वाला बटन है इस पे जब क्लिक होगा तब हम उसको अपडेट कर देंगे ट्रू में, और जैसे ही हम ट्रू में अपडेट करेंगे ये जो है लोडिंग का बटन यहाँ पर दिख जाएगा, ठीक है। तो ऊपर की तरफ आ जाइए जरा, जहां पर हमारा ऑन सबमिट वाला फंक्शन होगा, ये रहा ऑन सबमिट वाला फंक्शन, इसी को ओपन कर लीजिए और प्रिवेंट डिफॉल्ट के ठीक नीचे आपको क्या करना है, सेट लोडिंग का यूज करना है इस तरीके से, और इसका वैल्यू क्या कर देना है, ट्रू कर देना है। तो सेट लोडिंग के हेल्प से हम क्या करेंगे, लोडिंग का वैल्यू ट्रू कर देंगे, ऐसे ट्रू कर दीजिए। उसके बाद आपको ट्राई के अंदर, यानी कि जो ट्राई वाला आपका ब्लॉक है इसके अंदर डिस्पैच के ठीक ऊपर, ये जो डिस्पैच होगा इसके ठीक ऊपर आपको क्या करना है, सेट लोडिंग का वैल्यू फॉल्स कर देना है। यानी कि अगर लॉगिन सक्सेस हो गया तो सेट लोडिंग का वैल्यू फॉल्स, यानी कि अब वो हमारा लोडिंग वाला बटन नहीं दिखना चाहिए, फिर से लॉगिन वाला बटन दिखना चाहिए। और अगर लॉगिन फेल्ड भी हो गया तब भी हमारा लोडिंग का बटन नहीं दिखना चाहिए, लॉगिन का बटन दिखना चाहिए। इसलिए यहाँ पर भी आपको फॉल्स कर देना है सेट लोडिंग का वैल्यू, कैच के अंदर भी ट्राई के अंदर भी। तो दोनों के अंदर हमने क्यों फॉल्स किया, इसलिए फॉल्स किया कि अगर लॉगिन सक्सेस हो गया तब तो लॉगिन का बटन दिखना चाहिए, और लॉगिन सक्सेस होते ही वो प्रोफाइल पेज पे चला जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर लॉगिन फेल्ड हो गया तब भी तो लॉगिन का बटन दिखना चाहिए, इसलिए हमने कैच के अंदर भी ये डिफाइन कर रखा है, ठीक है, परफेक्ट। आइए जरा देख लेते हैं क्या होता है, ठीक है। यहाँ पर आ जाएंगे, मैंने अभी रिलोड किया इस पेज को, आप रिलोड करें या ना करें बाय डिफॉल्ट रिलोड होता रहता है। अभी मैंने लॉगिन पे क्लिक किया, ये देखिए नोटिस करिए लॉगिन हो गया, ठीक है, प्रोफाइल पेज पे चला गया। यहाँ पर लॉग आउट कर लेंगे और नोटिस करिए फिर से लॉगिन पे जाइएगा। मैंने लॉगिन पे क्लिक किया, ये देखिए लोडिंग दिखेगा यहाँ पर, ये देखिए दिख रहा है, अभी प्रोफाइल पे चला गया, ठीक है, नोटिस करिए। अभी लॉग आउट करिए और फिर से लॉगिन पे जाइए। यहाँ पर मैं कुछ गलत करता हूँ, मैंने गलत कर दिया, मैंने क्लिक किया, देखिए अभी लोडिंग दिख रहा है लेकिन लॉगिन नहीं हुआ, और लॉगिन नहीं हुआ तब भी यहाँ पर लॉगिन का बटन दिख गया, क्योंकि लॉगिन का बटन दिखना चाहिए, भले ही क्रेडेंशियल गलत है। लेकिन अभी नोटिस करिए क्या हुआ, हमने गलत कर दिया था, बट यहाँ पर जो है कुछ भी मैसेज नहीं दिखा कि यूजर लॉगिन हुआ कि नहीं। इनवैलिड क्रेडेंशियल का मैसेज दिखना चाहिए ना कहीं पर भी ऊपर की तरफ, ठीक है। तो लोडर का जो प्रॉब्लम था वो तो हमने सॉल्व कर लिया। ये देखिए लोडर दिखेगा जब तक सर्वर से रिस्पॉन्स नहीं आ जाएगा। सर्वर से रिस्पॉन्स आने के बाद लोडर ऑटोमेटिक हाइड हो जाएगा। ये देखिए जब तक सर्वर से रिस्पॉन्स नहीं आता है लोडर दिखता रहता है। अगर हम यहाँ पर क्रेडेंशियल सही कर दें और यहाँ पर क्लिक करें तो नोटिस करिए लोडिंग, उसके बाद जो है ये प्रोफाइल वाला पेज खुल जाएगा, क्योंकि हमारा यूजर नेम पासवर्ड दोनों ही सही है, ठीक है। अब यहाँ पर आइए जरा, फिर से यूजर नेम या पासवर्ड कुछ भी गलत कर दिया, मैंने गलत कर दिया, नोटिस करिए मैंने क्लिक किया, अभी यहाँ पर लॉगिन फेल्ड हो चुका है, बट किसी भी तरह का मैसेज नहीं मिला। यहाँ पर मैसेज देना है हमें, इसलिए आइए वी एस Code में नीचे की तरफ आ जाइए, नीचे की तरफ नोटिस करिए ये जो फंक्शन ब्रैकेट है, जो हमारा लॉगिन का लॉगिन का सारा Code है, उसके नीचे होगा एक डिव। पहले तो ये आपका फ्रेगमेंट होगा, ठीक है, उसके नीचे एक डिव है और उसके नीचे एक और डिव है यहाँ पर, ठीक है। ये जो डिव है इसको मिनिमाइज करिए इस तरीके से, और इसके ठीक ऊपर आपको क्या करना है, एक डिव इस तरीके से बनाना लेना है, यानी कि एक डिव बना लेना है, और इसके अंदर आपको एच वन का यूज करना है इस तरीके से, और यहाँ पर फिलहाल ऐसे लिख देना है इनवैलिड, या आपको कुछ और लिख देना है, मैंने लिख दिया रॉन्ग पासवर्ड। अभी फिलहाल मैंने इनवैलिड यूजर लिख दिया, ठीक है। तो मैंने ऐसे डिफाइन किया इनवैलिड यूजर इस तरीके से, ठीक है। तो आप कुछ भी मैसेज दीजिए, फिलहाल ये जो सर्वर से मैसेज आ रहा है वो यहाँ पर हमें देना है, तो फिलहाल मैंने यही लिख दिया है इनवैलिड यूजर। नोटिस करिए इनवैलिड यूजर यहाँ पर देखा, इसको पहले हम डेकोरेट करेंगे यानी कि डिजाइन करेंगे, उसके बाद हम इस पे सोचेंगे कि इसको हमें कहाँ दिखाना है और कब दिखाना है, ठीक।
तो फिलहाल ये जो डिव है ऊपर वाला, ये जो जिसमें फ्लेक्स लगा हुआ है, इसमें आप आ जाइए और यहाँ पर आपको फ्लेक्स कॉल लगा देना है। तो ऐसे फ्लेक्स हाइफन कॉल डिफाइन कर दीजिए। उसके बाद आपको इसके अंदर यानी कि फ्लेक्स कॉल डिफाइन करने के बाद आपको एम वाई, तो पहले हम देख लेते हैं किस तरीके से वो दिख रहा है। तो नोटिस करिए ये ऊपर की तरफ दिखा, हमें दोनों के बीच में थोड़ा गैप देना है, इसलिए हम यहाँ पर डिफाइन कर देंगे गैप हाइफन वाई हाइफन फोर, यानी कि गैप वाई फोर ऐसे डिफाइन कर दिए तो टॉप बॉटम से गैप ले लेगा। अब हमें इसको डिजाइन करना है, डेकोरेट करना है, इसलिए ये जो डिव होगा ये वाला जिसमें आपने एच वन लिख रखा है उसमें आपको काम करना है। तो क्लास नेम का करिए जरा इस तरीके से, और यहाँ पर आप सबसे पहले तो आपको डिफाइन कर देना राउंडेड, ऐसे डिफाइन करिए जरा rounded hyphen L G define कर दिए, यानी कि थोड़ा बड़ा राउंडेड दिखे। उसके बाद B G hyphen red hyphen four hundred ये कलर दे दीजिए। उसके बाद उसके साथ साथ आपको पैडिंग देना है तो पी हाइफन फोर दे दीजिए इस तरीके से। डब्ल्यू यानी कि इसका विड्थ डिफाइन करेंगे हम, तो डब्ल्यू हाइफन नाइन्टी सिक्स मैंने डिफाइन कर दिया। इसके साथ साथ बॉर्डर देंगे और बॉर्डर का कलर भी हम देंगे, तो बॉर्डर हाइफन व्हाइट भी डिफाइन कर दीजिए, बॉर्डर बॉर्डर हाइफन व्हाइट, ये सारी क्लासेस आपको डिफाइन कर देना है। नोटिस करिए डेकोरेट हो गया होगा, ये देखिए डिजाइन हो गया। अभी टेक्स्ट पे हमें काम करना है, तो जो टेक्स्ट है वो एच वन के अंदर है। यहाँ पर आ जाइए, क्लास नेम का यूज करिए इस तरीके से और font hyphen semi bold define करिएगा, तो सेमी बोल्ड ऐसे डिफाइन कर दीजिए, फॉन्ट हाइफन सेमी बोल्ड। उसके साथ साथ आपको टेक्स्ट हाइफन व्हाइट भी डिफाइन करना है, तो टेक्स्ट हाइफन व्हाइट ये मैंने डिफाइन कर दिया। नोटिस करिए कलर आ गया होगा, ये देखिए व्हाइट कलर हो गया और बोल्ड भी हो गया ये, है ना, इस तरीके से इनवैलिड यूजर लिख के आ गया, ठीक है। फिलहाल आपको इस तरीके से काम करना है। तो ये हमने डेकोरेट यानी कि डिजाइन तो कर लिया, लेकिन ये पहले से नहीं दिखना चाहिए, यानी कि ये पहले से ही दिख रहा है, तो जब तक डिजाइन कर रहे थे तब तक हम देख रहे थे। अभी डिजाइन कंप्लीट हो चुका है तो इसको हम हाइड करके रखेंगे। तो इसके लिए भी हमें स्टेट हैंडल करना होगा। तो स्टेट हैंडल करने के लिए ऊपर की तरफ आइए, जहां पर सारा स्टेट का कलेक्शन है वहां पर काम करेंगे। ये देखिए लोडिंग और सेट लोडिंग जो है इसी को आपको यहाँ पर एक बार कॉपी पेस्ट कर लेना। तो मैंने ऐसे कॉपी पेस्ट किया, एरर डिफाइन करेंगे यहाँ पर, यानी कि एरर कांस्टेंट का नाम चेंज करिए, एरर कर दीजिए और यहाँ पर आपको सेट एरर कर देना है। तो सेट एरर ऐसे डिफाइन कर दिया मैंने, एरर कॉमा सेट एरर, और डिफॉल्ट वैल्यू यहाँ पर आप एक काम करिए नल कर दीजिए, क्योंकि हमें यहाँ पर कुछ मैसेज अपडेट करना है। तो डिफॉल्ट वैल्यू मैंने नल रखा है इस तरीके से, परफेक्ट। यहाँ पर या अभी फिलहाल आप फॉल्स रखिए, अभी मैं आपको लास्ट बताऊंगा थोड़ी देर बाद, तो पहले फिलहाल फॉल्स ही रखिए आप, ठीक है। ये देखिए एरर सेट एरर और यूज स्टेट के हेल्प से हमने एरर के अंदर फॉल्स को अपडेट कर रखा है, यानी कि डिफॉल्ट वैल्यू मैंने फॉल्स कर रखा है, परफेक्ट। नीचे की तरफ आ जाइए, जहां पर हमारा मैसेज है उसको हम सबसे पहले हाइड करेंगे। तो ये रहा मैसेज हमारा, यही मैसेज है, ठीक है ना, ये है। कंट्रोल एक्स कर लीजिए, करली ब्रैकेट स्टार्ट करिए और एरर को चेक करिए, क्या एरर में ट्रू है, ऐसे मैंने चेक किया, क्या एरर में कुछ है, यानी कि ट्रू है, एंड ऑपरेटर मैंने लगा दिया है। अगर एरर में कुछ है यहाँ पर ट्रू है, यानी कि एरर में अगर ट्रू है तभी ये दिखेगा। क्या एरर है, ऐसे ये समझिए कि क्या कोई एरर है, अगर एरर है तो ये मैसेज दिखेगा, अदरवाइज अभी नहीं दिखेगा। यहाँ पर नोटिस करिए मैंने क्वेश्चन मार्क वाला नहीं, यानी कि हमने टर्नरी ऑपरेटर का यूज नहीं किया है, हमने एंड ऑपरेटर का यूज किया है। तो ध्यान दीजिएगा इस चीज पे। तो ये जो Code है तब चलेगा जब कोई एरर नहीं होगा, यानी कि यहाँ पर कोई एरर नहीं होगा, किसी भी तरह का एरर ना होने पे ये Code दिखेगा। सॉरी, अगर कोई, सॉरी, अगर कोई एरर है तब ये Code दिखेगा। यानी कि यहाँ पर जो हमने Code क्या रखा है, एरर में अगर कुछ वैल्यू ट्रू हुआ तभी ये दिखेगा, अभी फॉल्स है इसलिए नहीं दिखेगा ये, क्योंकि एरर का वैल्यू क्या है अभी फॉल्स है इसलिए ये नहीं दिखेगा। तो जब एरर में ट्रू होगा तब ये दिखेगा, ठीक है, इस तरीके से परफेक्ट। यहाँ पर नोटिस करिए अभी नहीं दिख रहा है। डिफॉल्ट वैल्यू अगर हम ट्रू कर दें, यानी कि यहाँ पर हमने जो फॉल्स कर रखा है, अगर डिफॉल्ट वैल्यू हम ट्रू कर दें तो ये दिख जाएगा हमें। नोटिस करिए यहाँ पर दिख रहा है, है ना, इसलिए हमने डिफॉल्ट वैल्यू फॉल्स रखा था ताकि ये पहले से ना दिखे। तो अभी पहले से नहीं दिख रहा है, कब दिखना चाहिए, जब कोई एरर हो जाए। तो एरर होता है तो ये जो सबमिट वाला फंक्शन है इसके अंदर देखिए कैच में, यानी कि कैच में आपको काम करना होगा यहाँ, ठीक है, यहाँ पर। तो अभी मैं क्या करना है, सबमिट के अंदर यहाँ, यानी कि एरर होता है तो कैच के अंदर जाता है, अगर लॉगिन फेल्ड हुआ तो कैच के अंदर जाता है, इसलिए आपको क्या करना है, सेट एरर के हेल्प से इसका वैल्यू ट्रू कर देना है। तो ऐसे ट्रू कर दीजिए, सेट एरर के हेल्प से इसका वैल्यू ट्रू, ठीक है। इसको कॉपी कर लीजिएगा कंट्रोल सी करके, और यहाँ पर सेट लोडिंग के ठीक ऊपर ट्राई के अंदर इसका वैल्यू फॉल्स कर दीजिएगा। अगर लॉगिन सक्सेस हो गया तो ये नहीं दिखना चाहिए, इसलिए यहाँ पर हम फॉल्स कर देंगे इस तरीके से, परफेक्ट। तो इसके अंदर हमने ट्रू क्यों किया, क्योंकि जब गलती हो जाएगी, यानी कि लॉगिन में कुछ मिस्टेक होगा, यूजर नेम या पासवर्ड कुछ भी गलत होगा, तो वो कैच के अंदर आएगा, और कैच के अंदर जैसे ही आएगा, हमने इसको ट्रू कर दिया है, वो मैसेज दिख जाएगा। अगर सक्सेस हो गया तो इसको हमने फॉल्स कर दिया है ताकि कोई भी मैसेज ना दिखे, ठीक है। नोटिस करिए आप यहाँ पर कुछ गलत करिए, मैंने गलत किया और लॉगिन पे क्लिक करूंगा, ये देखिए यहाँ पर मैसेज दिख गया इनवैलिड यूजर, ठीक है, फिलहाल। और अगर हम सही कर दें, मैंने सही कर दिया और लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो लॉगिन हो जाएगा, ये देखिए, ठीक है। फिलहाल लॉग आउट करिए और लॉगिन पे फिर से जाएंगे। यहाँ पर मैंने कुछ गलत किया पासवर्ड में, लॉगिन पे क्लिक करूंगा, ये देखिए इनवैलिड यूजर दिख रहा है, बट वो मैसेज दिखना चाहिए जो सर्वर से आ रहा है, यानी कि जो सर्वर से मैसेज आ रहा है वो दिखना चाहिए, ये इनवैलिड यूजर नहीं दिखना चाहिए। तो सर्वर से मैसेज जो एरर होने के बाद आता है वो इस एरर में आता है, ठीक है। तो एक काम करेंगे, हम कंसोल का यूज करेंगे इस तरीके से, डॉट लॉग डिफाइन करेंगे, और एरर के अंदर से, यानी कि जो एरर है आपका ये वाला, ये जो आपने पैरामीटर रिसीव कर रखा है, इसके अंदर से आपको रेस्पॉन्स और रिस्पॉन्स के अंदर से डॉट डेटा इसको चेक करना है, ठीक। तो अभी हमने कंसोल कर दिया है। अभी हम अगर कुछ गलत करें यहाँ पर, एक बार रिलोड कर लीजिएगा और यहाँ पर कुछ गलत करिए कहीं पर भी, लॉगिन पे क्लिक करेंगे देखिए अभी एरर हो गया, इंस्पेक्ट करके आप जाइए जरा कंसोल में, ये रहा कंसोल, ये जो ऑब्जेक्ट आया इसमें चेक करिए मैसेज का वैल्यू क्या आया, इनवैलिड क्रेडेंशियल्स। तो ये मैसेज हमें देना है, ठीक है। तो एक काम करता हूँ मैं, इसी मैसेज को अपडेट कर देता हूँ। कहाँ अपडेट करूंगा, देखिए सेट एरर के हेल्प से मैंने ट्रू अपडेट किया था ना, अभी ट्रू अपडेट ना करके आपको मैसेज अपडेट करना है, ठीक है। तो एक काम करिए, ये जो आपका लॉगिन के अंदर यानी कि कंसोल के अंदर है इसको कट करिए, ट्रू की जगह आप इसको डिफाइन कर दीजिए और डॉट मैसेज रीड कर लीजिए डायरेक्ट, तो मैसेज रीड हो जाएगा। यानी कि जो मैसेज आया है <clears throat> यानी कि जो मैसेज आया है यहाँ पर आपको मैसेज, तो मैसेज का स्पेलिंग नोटिस करिए, मिस्टेक हो रहा है, मैंने ठीक कर दिया, ठीक है। ये मैसेज आपको रीड करना है, तो जो मैसेज आया है सर्वर से वो रीड हो जाएगा और सेट एरर यानी कि जो एरर है उसके अंदर चला जाएगा। ये कंसोल हटा दीजिए, इसका कोई काम नहीं है फिलहाल, ठीक है। तो अब हम कोई मैसेज अपडेट कर रहे हैं, ठीक है। तो डिफॉल्ट वैल्यू हमने क्या रखा था, फॉल्स रखा था। तो जब आप कोई मैसेज अपडेट करें तो डिफॉल्ट वैल्यू यहाँ पर नल रखा करें, ठीक है, क्योंकि हमें नहीं पता है कि कौन सा डेटा आने वाला है, ठीक है। तो अभी कोई मैसेज आना हमें जरूरी नहीं कि ट्रू ही आए, ठीक है, इसलिए यहाँ पर नल रखेंगे। अगर ट्रू आता हमें पता होता कि सिर्फ ट्रू आएगा तो हम यहाँ पर फॉल्स रखते। अभी हमने नल इसलिए रखा है क्योंकि हमें नहीं मालूम है कौन सा डेटा है, ठीक है। तो फिलहाल हमने मैसेज अपडेट कर दिया सेट एरर के हेल्प से। तो अब जो सर्वर से मैसेज आया है वो एरर के अंदर चला जाएगा और यहाँ पर जो फॉल्स आपने डिफाइन किया था सेट एरर का वैल्यू, यहाँ पर भी आप नल कर दीजिएगा, ठीक है, इस तरीके से, ताकि अगर लॉगिन सक्सेस हो गया तो फिर से उसका वैल्यू नल हो जाए, ठीक है, परफेक्ट। तो यहाँ पर यानी कि जहाँ पर हमने यूज स्टेट में फॉल्स लिखा था वहाँ नल कर देना है और ट्राई के अंदर जहाँ पर हमने फॉल्स लिखा था वहाँ नल कर देना है और कैच के अंदर हमने मैसेज को ही अपडेट कर दिया जो सर्वर से आ रहा है, ठीक है। अभी यहाँ पर अगर हम देखें तो सर्वर से जो यानी कि यहाँ पर मैसेज तो दिखेगा इनवैलिड यूजर का, अभी तो सॉरी पहले तो आप कुछ गलत करिए, यहाँ पर जाएंगे लॉगिन पे जाएंगे, यहाँ पर मैंने कुछ गलत किया, नोटिस करिए मैंने गलत किया, क्लिक करूंगा तो ये देखिए इनवैलिड यूजर दिखा, ठीक है। लेकिन जो सर्वर से मैसेज आया वो दिखना चाहिए, तो वो कहाँ है, अभी एरर के अंदर है, इसलिए जहां पर आपने ये इनवैलिड यूजर लिखा है वहां पर आपको एरर रीड करना है। तो इसको हटाइएगा, कर्ली ब्रैकेट के अंदर आपको यहाँ पर इस तरीके से एरर रीड कर लेना है। तो जो सर्वर से मैसेज आया है वो एरर के अंदर है, इसलिए एरर को रीड कर लेंगे अगर आप, तो सर्वर वाला मैसेज आपको मिल जाएगा। ये देखिए इनवैलिड क्रेडेंशियल इस तरीके का मैसेज मिलेगा। फिलहाल मैं कुछ गलत करता हूँ, यहाँ पर लॉगिन पे क्लिक करूंगा, ये देखिए इनवैलिड क्रेडेंशियल्स इस तरीके का मैसेज मिल चुका है हमें, ठीक है, परफेक्ट। तो अभी हमें क्या करना है, ये जो मैसेज आया है यानी कि जो हमारा ये रेड कलर का अलर्ट है, इसको हमें तीन सेकंड के अंदर हाइड कर देना चाहिए, यानी कि ये, ये जो अलर्ट है इसको हमें तीन सेकंड के अंदर हाइड करना है। तो जब इसमें चेंजेस होगा यानी कि एरर में जब भी चेंजेस होगा तब हमें यानी कि हमें चेंजेस को डिटेक्ट करना होगा, तभी हम हाइड कर पाएंगे। यानी कि जब तक हम चेंजेस को डिटेक्ट नहीं करेंगे हम उसको हाइड नहीं कर पाएंगे।
जैसे हमने यहाँ पर कुछ गलत किया तो अभी गलत हो गया तब ये दिखा, ठीक है। तो जब गलत होगा तभी हमें इसको हाइड करना है, ठीक है, यानी कि चेंजेस को डिटेक्ट करना होगा। तो चेंजेस को डिटेक्ट करने के लिए हमें यूज इफेक्ट का सहायता लेना होगा। तो ऊपर की तरफ आइए, यूज स्टेट के बगल में आपको यूज इफेक्ट को भी यहाँ पर इंपोर्ट कर लेना है। तो ऐसे यूज इफेक्ट को इंपोर्ट कर लीजिएगा। यूज इफेक्ट इंपोर्ट करने के बाद ये जो सबमिट वाला फंक्शन होगा इसके ऊपर ही आप काम कर सकते हो, इसलिए यहाँ पर आपको यूज इफेक्ट को डायरेक्ट फंक्शन के रूप में कॉल करना है। इसके अंदर आपको कॉल बैक फंक्शन का डिफिनेशन करना है इस तरीके से, और जो डिपेंडेंसी एरे होगा उसके अंदर आपको एरर लिख देना है। एरर का मतलब ये वाला, ठीक है, ये वाला कांस्टेंट हमने यहाँ पर लिख दिया। तो अब क्या होगा, जब भी एरर के अंदर चेंजेस आएगा तो यहाँ का Code एग्जीक्यूट करेगा, यानी कि यहाँ पर जो भी हम Code लिखेंगे वो एग्जीक्यूट करेगा। तो अभी आप कंडीशन पास करिए इफ एरर, यानी कि हमने ऐसे चेक किया क्या एरर में कुछ है, यानी कि कोई डेटा आया, अगर डेटा आया तो सेट टाइम आउट इस फंक्शन को आप डिफाइन करिएगा इस तरीके से, सेट टाइम आउट इस फंक्शन को। यहाँ पर भी हम कॉल बैक फंक्शन का डिफिनेशन करेंगे। तो एरो फंक्शन का मैंने डिफिनेशन किया इस तरीके से, और सेट एरर की हेल्प से, जो सेट एरर है उसकी हेल्प से हम यहाँ पर नल अपडेट कर देंगे। जैसे ही हम नल अपडेट करेंगे वो मैसेज ऑटोमेटिक चला जाएगा, लेकिन कितने देर बाद आप नल अपडेट करेंगे, तीन सेकंड के बाद। तो यहाँ पर आपको लिख देना है थ्री थाउजेंड मिली सेकंड। तो सेट टाइम आउट फंक्शन आपने javascript के अंदर पढ़ा होगा, अगर नहीं पढ़ा है तो हमारा javascript का लाइव क्लास चल रहा है डेली रात में जो है नौ बजे से, उसको आप लोग अटेंड करिए। उसमें मैंने बता रखा है कि कैसे आपको जो है यूज करना है, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि अभी उसमें पढ़ाना बाकी है। अभी मेन टॉपिक जो है स्टार्ट हो गया है javascript में, तो उसको आप लोग जरूर कवर करिए। और जो प्रीवियस लेक्चर है वो भी आपको मिल जाएगा, यूट्यूब चैनल पर जाइए देखिए, लाइव सब कुछ पढ़ाया गया है, ठीक है। क्लास में भी आइए, डेली क्लास चलती है, लिंक WhatsApp Group में जाता है तो WhatsApp Group को भी ज्वाइन करिए। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या किसी और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप, आपको WhatsApp Group का लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ से आप जरूर ज्वाइन करिए, ठीक है। तो ये जो एरर हमने डिपेंडेंसी एरे के अंदर लिखा वो क्यों लिखा, ताकि एरर के अंदर जब भी चेंजेस आए तो यहाँ का Code एग्जीक्यूट करे, ठीक है। तो यहाँ का Code एग्जीक्यूट करेगा कब, जब नोटिस करिए इफ हमने एरर चेक किया, क्या एरर में कोई डेटा है, अगर डेटा है नल होगा तो नहीं चलेगा, अगर एरर में कोई डेटा है तभी चलेगा। फिर से चेक किया जाएगा, यहाँ पर तीन सेकंड के बाद ये Code चलेगा और एरर में नल को अपडेट कर दिया जाएगा, ठीक है। तो अगर अब हम यहाँ पर टेस्टिंग करें इस चीज़ की, नोटिस करिए मैं कुछ गलत करता हूँ, मैंने गलत कर दिया, यहाँ पर क्लिक करूंगा, ये देखिए फेल्ड का मैसेज आया, इनवैलिड क्रेडेंशियल, लेकिन तीन सेकंड के अंदर ये ऑटोमेटिक हाइड हो जाएगा। ये देखिए हाइड हो गया ना, तीन सेकंड के अंदर ऑटोमेटिक हाइड हो जाएगा इस तरीके से, ठीक है, परफेक्ट। अब यहाँ पर हम सही कर दें और यहाँ पर क्लिक करें तो नोटिस करिए लॉगिन हो गया। अब लॉगिन होने के बाद हमें क्या करना है वो सब हम अगले यानी कि जो है नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। तो फिलहाल आपको पेशेंस रखना है और जिस तरीके से आपको पढ़ाया जा रहा है, जिस तरीके से आपको समझाया जा रहा है, उसी पे आपको काम करना है, ठीक है। तो फिलहाल नोटिस करिए बेहतरीन तरीके से हमने इसको हैंडल किया, यानी कि ये देखिए इनवैलिड क्रेडेंशियल तीन सेकंड के अंदर ये ये भी गायब हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से काम करना होता है, काफ़ी डिटेल में आपको पढ़ाया जा रहा है, इसलिए पेशेंस रख के इस प्लेलिस्ट को आपको अचीव करना है। स्टेप बाय स्टेप वीडियो देखिए, काफ़ी अच्छे से समझाया गया है। Redux आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। आई होप चीज़ें क्लियर होंगी। कुछ इशू है ज़रूर पूछिए, आपकी हेल्प कर दी जाएगी। Thanks for enjoying the education of Just Food Code. See you soon. जय हिंद, जय भारत।